कि पैठट मानि मुखमंद्र जी के अध्यक्सता रुभी है और मानि मुखमंद्र जी ने कुछ सारे जिशा निर्देश दिये हैं पेजल विभाब को भी रिशीव भुराद को भी उसके बाद ग्रामी विकाद को भी कई विभाबों को निर्देश दिया है और साथी साथ इनों में नदेश दिया है कि वो बक्राल है, उटिसा है, बिहार है, उप्रपी है, कुछ-कुछ जो इस्टेट ऐसे हैं, उनका भी रिव्यू करिए कि वो जहाँ-जहाँ सुखाड है, वहाँ वो किस मैकेनियम का इस्तमाल कर रहे हैं और क्या कर रहे हैं और और उनको क्या हम राहत हैं, और किस तरीके से उनको हम अपने ग्रामीन अंचल में रोजगार से जोड़े हैं, आधी-आधी कई एक विशे पर उन्होंने निर्देश दिया है, और कि निर्देश के आलोग में बहुत जल्दी सारे इकारी विभिन जिले में जाएंगे, और एक साथ जाकर वहां का सुखाड का पोलूंग निरिच्छन भी करेंगे, इसी के साथ साथ जो साहब गंज में बाड की जो सुष्या है, उसको लेकर भी जो 82 किलोमेटर का एक ऐसा एरिया है, जिसमें है, 20 किलोमेटर जो ज्यादा प्रभावित होता है, दियारा छेत्र, साम क्या क्या हो सकता है, कैसे उसको हम दो-तिन स्लोट में कर लेंगे, इसका भी उन्होंने निर्देश दिया है, मेटिंग काफी फ्रुट्फुल रही है, और इसकी समिख्षा करते हुए बारतारीक को, बारतारीक को पुनह जो है, इसकी बैठक में निर्दे लिये जाएंगे, कि इसमें भारत सरकार को भी हम लोग पत्रचार करेंगे, और साती साथ जो हमारा आपड़ा का पैसा है, और स्टेट गवर्मेंट का जो पॉइंटा उसका भी हम इस्तमाल करें, अपने राजिस जुड़ी हर ताजा ख़बरों के लिए आप हमें सब्स्क्राइब करें, साथ ती वेल आइकेन बटन दवाना ना भूले